हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? सो, मेरा नाम प्रियांशु गुप्ता है। Welcome to Priyanshu vlogs and he is Laksh. So Laksh मेरा लाइक कॉलेज मेट है, तो ये हम मई इंटेक में इकट्ठे आए थे। तो आप लोगों ने बहुत सारी क्वेरीज की थी कि मोबाइल फ़ोन्स एंड sim के बारे में बताओ। तो मैंने कहा कोई स्पेशल बंदा ढूंढ लेते हैं जो उस शॉप पे भी काम करता हो और उसके पास सारी नॉलेज हो। Because मैंने तो जो एस टेन प्लस बाय किया था आपको मैंने बता दिया था अपना एक्सपीरियंस क्या था, कौन से sim से बाय किया था, और टाइप्स ऑफ sim आपको बताएगा ये लक्ष्य, और टाइप्स ऑफ मोबाइल फ़ोन्स क्या डील मिलती है, कैसे मिलते हैं, बेनिफिशियल होता है कि नहीं होता। और एंड में आपको अगर इसको कांटेक्ट करना होगा, इंस्टाग्राम का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, और ऑफर्स आपको ज़्यादा मिलेंगी क्योंकि रेफरेंस में हो जाती है, रेफरेंस बहुत चलती है यहाँ पे। सो अभी आपको लक्ष्य बताएगा सारी चीज़ें विद उसने राइट डाउन किया है और वो ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा आपके लिए, ठीक है। सो गाइस आप आपको बताने जा रहे हैं लक्ष्य। लक्ष्य, सबसे पहले आप बताओ कि टाइप्स ऑफ सिम्स, कौन से टाइप के sim होते हैं जो canada में मिलते हैं?
ऑलराइट, सो canada में तीन बिग कंपनीज हैं, rogers, bell और टेलस। मतलब इन तीनों के मेन नेटवर्क्स हैं जो सबसे पुराने और सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं, ठीक है। इनके अंडर कंपनीज आती हैं, ये एक हायरार्की है, जैसे rogers हो गया, ये bell हो गया और ये टेलस हो गया। तो rogers के अंडर कंपनी आती है fido, bell के अंडर कंपनी आती है वर्जिन मोबाइल और टेलस के अंदर कंपनी आती है कूडो मोबाइल। तो यूजुअली हम स्टूडेंट्स जो सितंबर इनटेक में आते हैं या जनवरी इनटेक में आते हैं, you know, या फिर मई इनटेक में आते हैं, वो मोस्टली प्रेफर करते हैं fido के sim या वर्जिन मोबाइल के sim और कूडो मोबाइल के sim. परसेप्शन है लोगों में कि fido मोबाइल मतलब कुछ fido प्रेफ कुछ प्रेफर करते हैं या वर्जिन मोबाइल, बट इन तीनों के नेटवर्क्स बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं पूरे canada में। या सो उसके बाद
ये अबाउट sim था। और सेकंड आप बताओ कि कौन कौन से मोबाइल फ़ोन्स जो ऑफर्स में मिलते हैं sim के साथ, और कैसे अफोर्ड कर लेते हैं बच्चे, और क्या इन्हें लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए।
और यहाँ पे मैं थोड़ा चीज़ बताना चाहूँगा आपको। जैसे मैंने rogers की बात की तो rogers मेन कंपनी है, उसके अंदर आती है fido. अब अब ये है बिल्कुल रीसेंट जो ट्रांजिशन हुई है इन कंपनियों में, जो रिसेंटली चल रहा है इस टाइम पे मार्केट में। तो rogers और bell और टेलस इस टाइम पे प्रीमियम कंपनीज बन चुकी हैं। तो ये इनके प्लान स्टार्ट होते हैं seventy five dollars a month से, जो कि हम लोग एज अ स्टूडेंट्स हम लोग नहीं प्रेफर करते कि आते ही इतने बड़े अमाउंट पे जाना। Seventy five dollars per month, that means इनके इनफाइनाइट प्लान होते हैं, स्टार्ट होते हैं ten G B unlimited. So ten G B data मिलता है स्टार्टिंग इनका प्लान है rogers का और bell का और टेलस का, और उसमें अनलिमिटेड canada वाइड कॉलिंग मिलती है और अनलिमिटेड वर्ल्ड वाइड मैसेजिंग होती है। That means you text wherever you want to in the world, so you won't be charged for anything. और इनकी वन टाइम एक्टिवेशन होती है थर्टी फाइव डॉलर्स, जो कि सिनारियोज होते हैं, कई कई बारी कोई डील्स या स्कीम्स चल रही होती हैं जबकि ये वेव ऑफ कर देते हैं वो जो लोग हम लोग जो प्रोवाइड करते हैं। और कभी कभी क्या होता है कि कुछ स्टूडेंट्स कुछ मतलब जुगाड़ वुगाड़ लगा के, I don't know, but एक प्रोबेबिलिटी रहती है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस रहते हैं कि आप कस्टमर केयर को कॉल करो और वो एक्टिवेशन फ़ी वेव ऑफ कर देते हैं, not not guaranteed दो, ठीक है। तो अब स्टूडेंट्स जो चीज़ें प्रेफर करते हैं वो है fido. fido rogers के ही टावर्स यूज़ करता है, that means जहाँ पे पूरे canada में rogers की कनेक्टिविटी स्ट्रॉन्ग है, fido की भी उतनी स्ट्रॉन्ग है। तो fido में अलग अलग चीज़ें आती हैं जो कि स्टूडेंट्स के लिए ज़्यादा you know possible है या वायबल कह सकते हैं उसको हम। So five hundred minutes calling मिलती है, जिस जो कि फाइव हंड्रेड मिनट्स होते हैं इनकमिंग प्लस आउटगोइंग, तो इसलिए स्टूडेंट ज़्यादा प्रेफर नहीं करते इस चीज़ को canada वाइड। स्टूडेंट्स प्रेफर करते हैं unlimited unlimited Canada wide Canada wide calling, ठीक है, अनलिमिटेड वर्ल्ड वाइड मैसेजिंग, ये मिलता ही मिलता है, ठीक है, fido के प्लान में या वर्जिन मोबाइल के प्लान में या कूडो के प्लान में। रिसेंटली क्या चल रहा है, two plus two G B मतलब four gigabytes four gigabytes of data मिलता है, या थ्री प्लस थ्री मतलब कि four G B, six G B, eight G B और टेन जी बी का प्लान आते हैं। यूजली स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं मिनिमम प्लान से जो कि फोर जी बी का प्लान है। fido, वर्जिन, कूडो तीनों में ही थाउजेंड मिनट्स कॉलिंग मिलती है इन कंट्रीज़ में Australia, Bangladesh, China, Macau, Germany, Hong Kong, India, Italy, Mexico, Taiwan and U K. So mostly you know इस चीज़ से अट्रैक्ट होते हैं स्टूडेंट्स की हाँ थाउजेंड मिनट्स कॉलिंग मिलती हैं। उसके अलावा fido आपको fido स्पेसिफिकली क्या देता है, आपको डेटा ओवरेज प्रोटेक्शन देता है, जिससे कि अगर आप वो डेटा लिमिट पे पहुंच जाओ फोर जी बी की, उसके बाद वो ऑटोमेटिकली पीछे से बंद कर देता है डेटा, ताकि आपको ओवर चार्जेस ना पड़े। I I like to tell you one thing here कि canada में जब भी आप अपने गिवन डेटा से ऊपर जाते हो, यहाँ पे डेटा के चार्जेस बहुत बहुत ज़्यादा हैं, तो सबको ये सजेशन रहता है कि वो अपने डेटा का थोड़ा ध्यान रखें। इसके अलावा एक फ़ीचर देता है fido, जो कि सिर्फ fido ही देता है, five hours of unlimited L T E data. That means आपको चार जी बी मिलता है, उसके अलावा one hour into five times a month आप अनलिमिटेड डेटा यूज़ कर सकते हैं। इसमें एग्जांपल देना चाहूँगा कि मेरा एक कस्टमर था जो कि वॉलीबॉल टीम का प्लेयर था, तो मतलब कि उसने अपनी पूरी टीम को हॉटस्पॉट दिया था एक घंटे के लिए, और वो एक घंटे में ट्वेंटी एट जी बी का नेट यूज़ हुआ था। So that didn't charge him anything, so he was happy with that thing. तो ऐसा वो महीने में पाँच बारी कर सकता है। ये एक, एक फ़ीचर है जो कि fido प्रोवाइड करता है। उसके अलावा fido एक्स्ट्रा मतलब कि fido की एप्लीकेशन अगर आप कोई भी fido कस्टमर डाउनलोड करता है, वो हर वीकली बेसिस पे थर्सडेज़ को वो डील्स या गिव अवेज देते हैं, मतलब स्पेशल स्पेशल ऑफर देते हैं अपने कस्टमर्स को। So customers have to make sure that they visit their mobile application every Thursday. कभी कभी उनकी कॉल्स भी आ जाती हैं ऑपरेटर से कि हाँ हम हमको आपको देने के लिए ये आ, ये डील्स हैं, if you would be interested. तो प्लान्स की अगर हम बात कर लें तीनों के ही, fido, वर्जिन मोबाइल और कूडो, तो डिपेंड करता है, डील्स चल रही होती हैं, कभी कभी नहीं चल रही होती है। बट रिसेंटली जो सितंबर इनटेक आया है, सो मतलब लोग स्टूडेंट्स की आने स्टार्ट हो गए थे canada में अराउंड you know अगस्त में, फिफ्टींथ ऑफ अगस्त से थर्टीथ ऑफ अगस्त, जो जिनकी सितंबर से क्लासेस स्टार्ट होती हैं। तो उस टाइम पे ये डील चल रही थी कि फिफ्टी डॉलर्स का प्लान था, फिफ्टी फाइव का प्लान था, सिक्सटी का प्लान था, सिक्सटी फाइव का प्लान था। तो अगर हम कंसिडर करें फिफ्टी फाइव डॉलर वाला प्लान, क्योंकि फिफ्टी डॉलर वाला plan five hundred minutes calling है, जो कि इनकमिंग और आउटगोइंग कंबाइन होने की वजह से स्टूडेंट्स प्रेफर नहीं करते हैं। स्टूडेंट्स प्रेफर करते हैं फिफ्टी फाइव वाला प्लान, जिसमें कि अनलिमिटेड canada वाइड कॉलिंग है, जिसमें कि आपको सोचने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है कि you know incoming कितनी हो गई है, आउटगोइंग कितनी हो गई है, और मैं टोटल मिला के मैं क्रॉस तो नहीं कर गया हूँ अपनी लिमिट को। तो वो फिफ्टी फाइव वाला प्लान करते हैं। अब डील ये थी कि टेन डॉलर्स ऑफ मिल रहा था इनिशियल ट्वेल्व मंथ्स के लिए, मतलब कि यही प्लान आपको पड़ता forty five dollars per month for first twelve months in your in Canada. और उसके अलावा एक और डील चल रही थी कि जो भी एक्टिव you know मैंने जो आपको इस वीडियो की स्टार्टिंग में बताया, वन टाइम एक्टिवेशन फ़ीस लगती है थर्टी फाइव डॉलर्स। तो वो लोग क्या कर रहे थे, वो इनिशियल फर्स्ट मंथ में चार्ज कर रहे थे वो thirty five dollars, but second month या थर्ड मंथ में वो आपको बिल क्रेडिट देते थे। बिल क्रेडिट मतलब कि मान लीजिए थर्ड महीने में, सेकंड महीने में आपका बिल है forty five, right, fifty five minus ten forty five, तो फोर्टी फाइव माइनस जो थर्टी फाइव डॉलर्स उन्होंने फर्स्ट टाइम पे आपको चार्ज किया था वो भी थर्टी फाइव वापस दे रहे थे। Forty five minus thirty five that makes ten. So आपका सेकंड बिल या थर्ड बिल आपका सिर्फ होता है टेन डॉलर्स। सो ये भी एक स्कीम चल रही थी, तो इसको हम बोलते थे एक्टिवेशन फ़ी वेव ऑफ कर दी उन लोगों ने। तो ये fido में भी चल रहा था, वर्जिन मोबाइल में भी चल रहा था और कूडो मोबाइल में भी चल रहा था। तो तो बहुत अच्छी डील थी जिन मतलब सितंबर इनटेक वाले लोगों के लिए, और जो लोग पहले से भी थे और जो लोग स्विच करना चाहते थे you know from Fido, मतलब जो भी करियर से, तो उन सब ने ये डील्स ली। और हाँ, sim कार्ड कॉस्ट की बात करना चाहता हूँ मैं कि fido और वर्जिन मोबाइल और Koodo mobile SIM card cost नहीं लेते हैं, ठीक है। इसके बाद मैं मोबाइल की बात बाद में करूँगा कि मोबाइल आप कैसे निकलवा सकते हो तीनों करियर्स में, इनफैक्ट जितने भी करियर्स हैं canada में। bell की बात कर लेता हूँ, क्विक रिव्यू। bell भी सेम काम करता है, bell के नीचे आती है वर्जिन मोबाइल, इनका भी bell का प्लान शुरू होता है सेवेंटी फाइव जो अनलिमिटेड प्लान है। इनकी वन टाइम एक्टिवेशन होती है फोर्टी डॉलर्स bell और वर्जिन की, ठीक है। इसमें अलग इसमें अलग क्या है fido से अलग ये चीज़ है कि ये लोग फाइव आवर्स अनलिमिटेड डेटा नहीं देते हैं, बट नहीं देते हैं पर कुछ और कुछ अदर और फीचर्स या फिर you know उसको, जिसमें कि ये चीज़ काफ़ी पसंद आती है जो वर्जिन मोबाइल के साथ जाते हैं कि दो टिकट्स की कॉस्ट होती है सिनेप्लेक्स थिएटर्स में, वो उनको एक ही के प्राइस में मिलती है, ठीक है। इसके अलावा काफ़ी बेनिफिट्स हैं वर्जिन मोबाइल के कस्टमर्स को, मेंबर्स को। वो लोग बोलते हैं वर्जिन मोबाइल मेंबर बेनिफिट्स। इसकी एप्लीकेशन होती है जो कि वर्जिन मोबाइल के साथ जाते हैं, काफ़ी काफ़ी फीचर्स हैं, काफ़ी you know benefits देते हैं ये लोग अपने कस्टमर्स को। तो इनकी अपनी एक एप्लीकेशन है माई बेनिफिट्स एप्लीकेशन, वहाँ पे जाके पता लग सकता है वर्जिन मोबाइल की।
ठीक है। अब सिमिलरली क्विकली कवर करना चाहूँगा मैं टेलस को। टेलस मेन कंपनी है, इसके अंडर आती है कूडो। सेम चीज़ है, इनका सेवेंटी फाइव डॉलर का प्लान है टेलस का, बट क्योंकि स्टूडेंट्स मोस्टली कूडो के साथ जाते हैं तो इनकी भी वन टाइम एक्टिवेशन फ़ी होती है। हाँ, इसमें भी वर्जिन मोबाइल ने अपनी एक्टिवेशन फ़ी वेव ऑफ की थी और सेम प्लान से इनके fifty, fifty five, sixty, sixty five और again fifty five minus ten forty five और you know one time activation fee जो फोर्टी डॉलर्स थी सेकंड महीने में या तीन महीने में या थर्ड मंथ के बिल में वो वापस आ जाती। सिमिलरली कूडो ने भी यही किया था। कूडो के प्लान्स सबके सेम होते हैं। कूडो ने भी यही किया था कि वन टाइम एक्टिवेशन फ़ी जो थर्टी फाइव डॉलर है सेकंड या थर्ड मंथ के बिल में वो वापस कर दी और प्लान सेम रहा for fifty five minus ten forty five for first twelve months. Koodo में एक और चीज़ आती है जो कि मैंने एक्सपीरियंस किया है अभी रिसेंटली, वो है कूडो का रेफरल प्रोग्राम, जिसमें कि आ, ये लोग क्या करते हैं कि अगर आपने कूडो मोबाइल की sim ली है, ठीक है, आप आप अपने फ्रेंड को रेफ़र करते हो कि मैंने अपने फ्रेंड को लेके आया हूँ और इसको भी कूडो मोबाइल का sim चाहिए, और इन फ्यूचर मतलब कि विद इन वन ईयर के मतलब एक साल के पीरियड के अंदर आप बारह रेफरल्स दे सकते हो इनको। और जैसे कि अगर आप एक रेफरल देते हो तो ट्वेंटी फाइव डॉलर्स आपका वेव ऑफ होता है पाँच महीने में आपका बिल का। कैसे? मान लीजिए आपका फोर्टी फाइव डॉलर का प्लान था, ठीक है, और आपने अपने फ्रेंड को भी रेफ़र किया, उसको भी फोर्टी फाइव डॉलर का प्लान था, फाइव डॉलर्स आपको वेव ऑफ मिलेंगे पर मंथ, मतलब आपका फोर्टी पर मंथ हो गया, उसका भी फोर्टी पर मंथ हो जाएगा पाँच महीने के लिए, ठीक है। आपने ये एक रेफरल किया। सिमिलरली आप मैक्सिमम बारह रेफरल्स कर सकते हो, मतलब मैक्सिमम लिमिट है कूडो की three hundred dollars a year. That means पाँच डॉलर मिला आपको एक रेफरल करने के बाद और फोर्टी फाइव का आपका बिल था, ठीक है। और आपको कितने रेफरल्स करने होंगे कि आपका जो बिल है वो ज़ीरो हो जाए? ये हो जाएगा ऑलमोस्ट नाइन रेफरल्स। सो आपने नौ रेफरल करने हैं और आपका जो बिल हो जाएगा मंथली ज़ीरो हो जाएगा पाँच महीने के लिए, ठीक है। और अभी आपने नौ रेफरल्स किए हैं, आप तीन रेफरल्स और कर सकते हो, तो एक साल में आपके तीन सौ डॉलर आप क्लेम, मतलब तीन सौ डॉलर ये हो गए फ्री मिल रहे हैं आपको कंपनी की तरफ से। सिमिलर रेफरल प्रोग्राम्स होते हैं fido में भी और वर्जिन में भी, I am not sure उनके क्या प्रोग्राम्स हैं, बट होते हैं। आ, क्योंकि ये मैंने रिसेंटली अभी एक कस्टमर को दिया था तो ये चीज़ मुझे याद है, और ये आप चेक कर सकते हो fido की वेबसाइट और वर्जिन मोबाइल की वेबसाइट में जाके। अब इन तीन बड़े कैरियर्स मतलब कि rogers, bell और टेलस, और इनके जो अंदर डिविजन्स आती हैं fido और वर्जिन और कूडो, इनके अलावा एक चौथी डिवीजन है Freedom Mobile, which is the fourth largest network in Canada. Now Freedom is something which offers you plans, मतलब एज कम्पेयर टू रॉजर, मतलब as compare to Fido, Virgin and Koodo, ये थोड़े इकोनॉमिकल प्लान्स ऑफर करते हैं, क्योंकि this is a company which is still growing in Canada, which is still in growing stage, very very good in you know, इनकी कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है। जितने भी बड़े बड़े शहर हैं, Toronto, you know, Scarborough, Brampton, Kitchener, Waterloo, Cambridge, बट इनकी जो और आउटर एरियाज़ में कनेक्टिविटी है, अगर आप थोड़ा शहर से बाहर जाते हैं तो ये नेशन वाइड में आ जाते हैं। नेशन वाइड का मतलब ये होता है इनका कॉन्ट्रैक्ट है, काइंड ऑफ डील है इनकी rogers के साथ, bell के साथ और टेलस के साथ, सब के साथ, कि ये वो लोग अपने नेटवर्क्स यूज़ करने देते हैं जब भी ये अपने टावर से बाहर जाते हैं ये लोग कस्टमर्स। सो uh, अगर आप ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि मतलब मेरे कई कस्टमर्स रहे हैं जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ वाटरलू के स्टूडेंट्स रहे हैं, यूनिवर्सिटी ऑफ वाटरलू हो गया, लॉरियर यूनिवर्सिटी हो गया, even Conestoga Waterloo campus, Conestoga Doon campus, जिनका जिनका है मन ज़्यादा सेविंग्स करने का in terms of you know mobile plans, तो वो लोग ये प्रेफर करते हैं। uh, मतलब इनके प्लान्स काफ़ी रिलेटिवली कम हैं इनके रेट्स, और uh, उनको पता है वो लोग मतलब एज अ स्टूडेंट हम लोग मैक्सिमम लोग ज़्यादा ट्रैवल नहीं करते हैं, हम शहरों के अंदर ही रहते हैं। You know Waterloo हो गया, किचनर हो गया, कैम्ब्रिज हो गया, मतलब मैं यहाँ की सिनेरियो की बात कर रहा हूँ, हम लोग ज़्यादा बाहर नहीं जाते हैं। But you know as as opposite to that जो फॉरेनर्स होते हैं उनका घूमने फिरने का शौक होता है। इवन हम लोग आफ्टर you know हमारी डिग्री जैसे ख़त्म होगी उसके बाद हम लोग भी घूमना फिरना पसंद करेंगे। तो ये चीज़ ठीक है, you know initial जब आप स्टडी फेज़ में हो, मतलब इनिशियली आप एक साल के लिए या दो साल के लिए जब भी हो, तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। इसमें बेनिफिट्स क्या है, फ्रीडम मोबाइल कोई एक्टिवेशन फ़ी चार्ज नहीं करता है, ठीक है। और इनका एक चीज़ है, जो लोग नए आते हैं स्टूडेंट्स, मतलब उनका मतलब जब हम क्रेडिट चेक करते हैं कभी लाइन देने के लिए कि, तो ये लोग ना एक सिक्योरिटी डिपॉजिट, मतलब जितने भी एक्टिवेशन मैंने किए हैं न्यू स्टूडेंट्स के, मतलब काफ़ी लोग जाते हैं फ्रीडम के साथ जिनको पैसे सेव करने हैं, तो इनका एक सिक्योरिटी डिपॉजिट रहता है जो कि रिफंडेबल होता है आफ्टर सिक्स मंथ्स, जब आपकी पेमेंट टर्म्स जो है ठीक रही हैं, ठीक है। छः महीने के बाद ये आपको पचास डॉलर रिटर्न कर देंगे, जो कि इनका सिक्योरिटी डिपॉजिट है। अब जब अब आप ये पचास डॉलर जब देते हो कंपनी को, वो आपको एक लाइन के लिए अप्रूव करते हैं, तो वो लाइन आप स्टार्ट कर सकते हो। इनका प्लान स्टार्ट होता है मतलब twenty five dollars a month, जो कि काफ़ी स्टूडेंट्स ने लिया है मुझसे, you know University of Waterloo या कॉनेस्टोगा के स्टूडेंट्स, जिनमें कि उनको one point five G B L T E data मिला था उनको। उस मतलब ये डेटा होता है जो हाईएस्ट स्पीड इन canada है L T E, in fact world में, ठीक है। उसके बाद ये थ्री जी अनलिमिटेड देते हैं ना। I would like to tell you one thing कि जो fido और वर्जिन और कूडो हैं, ये लोग अपनी लिमिट फोर जी बी के बाद एक्स्ट्रा कोई डेटा मतलब बंद कर देते हैं या फिर चार्ज करते हैं, बट ये लोग चार्ज नहीं करते हैं। ये लोग आपको एडिशनल फैसिलिटी देते हैं कि थ्री जी स्पीड हम आपकी स्पीड कम कर देंगे और वो अनलिमिटेड रहेगा डेटा, तो ओवर चार्जेस नहीं है, आप मतलब कोई टेंशन नहीं है, मतलब आपका महीने में पूरा डेटा ख़त्म नहीं होगा, मतलब आप यूज़ कर सकते हो you know Google maps के लिए या basic things like Facebook, Instagram, Snapchat. YouTube की बफरिंग नहीं हो सकती स्पीड पे, क्योंकि मतलब हो भी सकती है, डिपेंड्स you know कैसा कैसा सिग्नल आ रहा है। उसके अलावा ये डेटा की बात होगी, unlimited talking Canada wide, unlimited you know calling Canada wide, और टेक्सटिंग इसमें भी वर्ल्ड वाइड है, ठीक है। तो ये प्लान मेरे हिसाब से अच्छा है, काफ़ी स्टूडेंट्स ने लिया है मुझसे twenty five dollars a month, you know as compare to forty five या even fifty fifty five, so this is almost the half of the price. इनमें भी रेफरल प्रोग्राम है फ्रीडम में, आप चेक कर सकते हैं इनकी वेबसाइट पे जाके।
ठीक है। और एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि फ्रीडम मोबाइल का जो sim कार्ड कॉस्ट होता है यूजली टेन डॉलर्स होता है, बट कभी कभी you know जैसे अभी इनटेक हुआ सितंबर इनटेक, या जब भी एक नया इनटेक होता है तो इनकी कुछ प्रमोशन चलती हैं, डील चलती हैं, जिसमें कि कभी कभार ये लोग टेन डॉलर्स भी वेव ऑफ कर देते हैं। So no activation fees, no SIM card cost, you know depends you know on the deals. This is also you know a good option. Yeah, तो ये मैंने सारे करियर्स कवर किए हैं, three biggies of Canada and the fourth largest network, that is Freedom Mobile. Um, yeah, so what is the next question?
So so, uh, ये होगी सारी sim के प्लान्स की डिटेल्स और कौन कौन से टाइप के सिम्स हैं और कौन कौन से रेंज में आते हैं, कौन से अफोर्डेबल हैं, कौन से स्टूडेंट के लिए बढ़िया हैं।
Mm-hmm.
अब बात आते हैं कि अगर मोबाइल लेना हो, लोगों को बहुत क्रेज़ होता है कि आके iphone xs लेना है, आईफोन एक्स, बड़े बड़े फ़ोन लेने हैं और वो मतलब बहुत बजट में आ जाते हैं उनके, वो कैसे आ जाते हैं वो बता दीजिए स्टूडेंट्स को जो भी व्यूवर्स हैं।
Mm-hmm. Um, यहाँ पे मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, ये जो फ़ोन वगैरह सस्ते हैं, um, ये थोड़ा करेक्ट भी है, इनकरेक्ट भी है, डिपेंडिंग you know आप कितना कमा रहे हो एक महीने का, या फिर आप कितने फ्लेक्सिबल हो, कंफर्टेबल हो उतना स्पेंड करने के लिए। फॉर एग्जांपल, अगर कोई स्टूडेंट मुझे आके कहता है कि यार आईफोन इलेवन लॉन्च हो चुका है फॉर एग्जांपल, ठीक है, या आईफोन टेन भी, ten S Max, ten S, you know still they are they are decent phones, they are quite latest phones in fact, and you know उनकी प्राइसिंग अभी भी हाई है। एक ऑलराइट, um, ये एक बेसिक रफ आइडिया दे सकता हूँ मैं, मतलब कि क्या होता है उन दिनों में। सॉरी, ऑलराइट, सो मतलब देख पा रहे हो, देख मतलब देख पा रहे होगे कि rogers है, ठीक है, मेन कंपनी rogers की प्राइसिंग ग्रिड ये है, bell कंपनी है उसकी प्राइसिंग ग्रिड ये है ब्लू में, ठीक है। वैसे टेलस जो थर्ड बिग कंपनी है, थर्ड या काइंड ऑफ सेकंड, तो इनकी प्राइसिंग ग्रिड ये है। वैसे fido जो कि rogers के अंडर आता है उसकी प्राइसिंग ग्रिड ये है, वर्जिन की ये है, सिमिलरली कूडो की ये है। So the best part is कि जैसे कि मैं काम करता हूँ the the mobile shop, ये लॉबलॉस कंपनीज लिमिटेड के अंदर आती है, जो कि canada की you know one of the biggest companies हैं, तो उनका अपना वेंचर है ये। uh, तो हम लोग सभी के साथ डील करते हैं, तो you know कोई Vendor बायसिंग नहीं है कि हम लोग किसी Vendor की तरफ बायस नहीं है, हम लोग कस्टमर्स की रिक्वायरमेंट्स देखते हैं और you know उनकी जो uh, जो उनको चाहिए बिल्कुल सभी से कंपैरिजन करके एक ही जगह पे, ये नहीं है कि आपको सभी के पास इंडिविजुअली जाना है और पता करना है, तो हम सबकी कंपैरिजन एक ही जगह पे दे देते हैं। सो कस्टमर्स काफ़ी खुश होते हैं कि you know सारा कुछ उनको एक ही जगह पे कंपैरिजन करने को मिल रहा है, and then and then they can make a decision, and which is a really good thing. So let's see कि you know let's say कि अगर कोई uh, नया स्टूडेंट आता है तो as per my experience Fido पे लाइन अप्रूव नहीं होती है if they want to take a new phone.
वर्जिन पे लाइन्स अप्रूव हो जाती हैं। You know कुछ काफ़ी स्टूडेंट्स रहे हैं जिनकी लाइन uh, जिन्होंने नया फ़ोन लिया है आते ही, you know Canada में लैंड होते ही within you know within a week, तो उनकी लाइन अप्रूव हो जाती है वर्जिन में, कोई सिक्योरिटी डिपॉजिट नहीं देना पड़ता। For example let's take the example of Samsung S nine. ये बात कर रहा हूँ मैं अराउंड फिफ्टींथ ऑफ अगस्त से लेके फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर तक, जो कि हम बैक टू स्कूल कहते हैं canada में। तो बैक टू स्कूल डील्स होती हैं कि you know universities और कॉलेजेस दोबारा स्टार्ट होते हैं। Let's say Samsung Galaxy S nine है, which is a pretty decent phone. You know अगर किसी को फ़ोन लेना है या फिर किसी का फ़ोन मान लीजिए यहाँ पे आके यहाँ की sim कार्ड सपोर्ट नहीं कर रहा है and if they were looking for a new phone, तो सैमसंग एस नाइन एक ऑप्शन, बहुत अच्छा ऑप्शन था फॉर एंड्रॉयड यूज़र्स। तो यहाँ पे देख पा रहे होगे आप कि इनके अलग अलग वो सेक्शन होते हैं, silver plan, gold plan, platinum plan. अब मैं जो आपको बता रहा था वो था सिल्वर प्लान, जो कि फिफ्टी या फिफ्टी फाइव डॉलर्स का प्लान होता है और माइनस टेन होके वो फोर्टी फाइव हो जाता है। तो वो सिल्वर प्लान था। अब सिल्वर प्लान पे हम सिल्वर मतलब usually students mostly smallest plan ही देखते हैं। स्मॉलेस्ट प्लान का मतलब है कि उनको मिनिमम पेमेंट करनी है करियर को और उनको फ़ोन भी मिल जाए और उनका प्लान भी चलता रहे। So silver plan is the best option. इसको स्मॉल प्लान भी बोलते हैं हम लोग, कि वन ट्वेंटी डॉलर्स की डाउन पेमेंट थी, बट उस टाइम पे क्योंकि ये पीसी पॉइंट्स मतलब कि प्रेसिडेंट चॉइस, जो कि लॉबलॉस अपने प्रोडक्ट्स बेचता है प्रेसिडेंट चॉइस के, तो वो पॉइंट्स देते हैं hundred thousand points and that is equal to hundred dollars. और कभी कभी ये उन दोनों में बढ़ भी जाते थे कि मान लीजिए ये हंड्रेड के टू हंड्रेड हो जाएंगे, हंड्रेड के टू फिफ्टी हो जाएंगे, you know इनका वेरिएशन उन दिनों में बहुत चलता रहता था। और कभी कभी ऐसा भी हो गया था कि ये दो सौ ढाई सौ तक पहुंच गए थे पॉइंट। तो हम लोग क्या करते थे कि जो वन ट्वेंटी डॉलर्स का डाउन पेमेंट है इसको उसी टाइम पे रिडीम करके, मान लीजिए अगर टू हंड्रेड थाउजेंड पॉइंट्स मिल रहे हैं आपको, two hundred thousand points equal to two hundred dollars, similarly hundred thousand points is equal to hundred dollars. तो वन ट्वेंटी डॉलर्स मतलब टू हंड्रेड डॉलर्स, अगर टू हंड्रेड थाउजेंड पॉइंट्स मिल रहे हैं, two hundred thousand points minus मतलब two hundred dollars minus one twenty, जो कि एटी डॉलर्स फिर भी रह गया आपके पास। वो एटी डॉलर्स हम कस्टमर्स के कार्ड में डाल देते थे। इनका एक अपना कार्ड आता है जिससे कि आप ग्रॉसरी ग्रॉसरीज की शॉपिंग कर सकते हो। सिमिलरली अगर आपका टू फिफ्टी थाउजेंड पॉइंट्स होते थे तो two fifty minus one twenty that makes रफली अराउंड one one eighty dollars. तो वो वन एटी डॉलर्स हम सीधे कस्टमर के प्रेजेंट चॉइस ऑप्टिमम कार्ड में डाल देते थे, जिससे जिससे कि वो ग्रॉसरीज वगैरह खरीद सकते थे या फिर you know super store में कोई भी सामान हो, क्योंकि ये जो सामान वो ले सकते हैं जहर्स में, जो कि किचनर कैम्ब्रिज और वाटरलू का पार्ट है। जहर्स ग्रोसरी स्टोर्स हो गए या फिर you know real Canadian super store हो गए जो कि canada में हैं, तो आप वहाँ पे शॉपिंग कर सकते हो उससे। तो that means आपको ज़ीरो डाउन पे सैमसंग गैलेक्सी एस नाइन मिल गया, आपने कोई भी डाउन पेमेंट नहीं की, ठीक है। और इसमें टैब ऐड होता है टेन डॉलर्स का।
That means कि अगर फोर्टी फाइव का आपका प्लान है तो forty five plus ten fifty five, तो फिफ्टी फाइव आपको पे करने थे फॉर इनिशियल ट्वेल्व मंथ्स, ठीक है। और सिमिलरली uh, ये प्लान क्योंकि आपका टेन डॉलर ऑफ ख़त्म हो जाता है आफ्टर फर्स्ट ईयर, तो fifty five plus ten sixty five play pay करने थे सेकेंड ईयर के लिए। तो ऑन एन एवरेज लेके चलें तो सिक्सटी डॉलर्स पर मंथ में आपको सैमसंग एस नाइन मिल रहा था canada में, ठीक है। सैमसंग एस नाइन प्लस की आप देख सकते हो down payment eight hundred ninety dollars है, जो कि स्टूडेंट नहीं जाते हैं। डिपेंड करता है अलग अलग स्टूडेंट्स पे। कई लोग you know they are looking for the latest phone in the market, जैसे कि सैमसंग एस टेन हो गया, you know Samsung S ten plus हो गया। सैमसंग एस टेन प्लस में भी दो वेरिएंट्स आते हैं, five hundred twelve G B. तो one twenty eight G B अगर लेके चलें, किसी को लेटेस्ट फ़ोन लेना है तो if is अगर उसको मंथली देना है फिफ्टी फाइव फिफ्टी फाइव का बिल भरना है तो उसको ये डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। अगर उसको मंथली सिक्सटी फाइव का बिल भरना है तो उसको ये डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। सिमिलरली अगर उसको मंथली सेवेंटी फाइव का बिल भरना है तो उसको फोर हंड्रेड की पेमेंट करनी पड़ेगी। सिमिलरली अगर मंथली उसको एट्टी फाइव का बिल भरना है उसको टू हंड्रेड की डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी और he can get the Samsung Galaxy S ten plus. अगर आप रेडी हो eighty five you know eighty five ninety five a month पे, तो you know you can get the latest phones in Canada, ठीक है। सिमिलरली अगर आपको कुछ भी डाउन पेमेंट नहीं करनी है तो ये अराउंड हंड्रेड नाइन्टी फाइव या हंड्रेड एंड फाइव तक चला जाता है, ठीक है। उतना आपका मंथली बिल आता है वर्जन पे, ठीक है। और इसके अलावा नो मतलब कि ये जो जो डायमंड और डायमंड प्लस है, जो प्लैटिनम प्लान्स है, मतलब हाई प्लान्स, मतलब यहाँ पे आपका बिल वेरी कर सकता है monthly anywhere between eighty five to hundred and fifteen dollars, ठीक है। वो डिपेंड करता है उस टाइम पे प्लान क्या चल रहा है। तो अगेन अगर आप वो चीज़ अफोर्ड कर सकते हो तो सैमसंग के जो लेटेस्ट सबसे लेटेस्ट फ़ोन्स हैं वो है मार्केट में Samsung Galaxy S ten plus. Similarly अगर आप आईफोन आपको अच्छा लगता है, you know you are planning to buy an iPhone in Canada, तो फॉर एग्जांपल हम लेके चलते हैं, उस टाइम पे आईफोन लॉन्च नहीं हुआ था, अगस्त की बात है, तो उस टाइम पे मार्केट में आईफोन टेन एस मैक्स था हाईएस्ट ऑप्शन। इसमें भी तीन वेरिएंट्स आते थे, sixty four G B, two fifty six G B और five hundred twelve G B. Let's say कि अगर कस्टमर को लेना है iPhone ten S Max two fifty six G B में, तो अगर वो रेडी था you know around sixteen hundred की डाउन पेमेंट करने के लिए, तो he can get the you know minimum plan, जो कि you know कोई रेडी नहीं होगा ऑब्वियसली। थाउजेंड डॉलर्स की डाउन पेमेंट है अगर उसको सिक्सटी फाइव या सेवेंटी फाइव का बिल पे करना है, नाइन्टी नाइन फोर्टी की है, तो you know ऐसे बढ़ते रहते हैं प्लान। तो maximum hundred and fifteen dollars per month पे जा गया था with some down payment, you know, and with hundred and fifteen a month they can get the phones. तो और ये चीज़ वेरी होती रहती है, मैंने आपको बताया यहाँ पे जैसे कि पॉइंट्स मिलते हैं तो अलग अलग फ़ोन्स के साथ पॉइंट्स आते हैं, तो वो डाउन पेमेंट कम भी हो जाती है, कभी कभी दो सौ डॉलर कम हो जाती है, कभी कभी तीन सौ डॉलर कम हो जाती है, डिपेंडिंग हम कितना रिडीम करते हैं at the point of sales, ठीक है।
इसके अलावा अगर कोई फिर भी आईफोन का यूज़र था और उस, उसको नहीं इतना पे करना था तो सैमसंग गैलेक्सी एस नाइन के इक्विवेलेंट ही एक मतलब फ़ोन कह सकते हैं आता है। तो आईफोन एट काफ़ी लोगों ने लिया, you know similar deal चल रही थी आईफोन एट में कि वन ट्वेंटी डॉलर्स की डाउन पेमेंट थी और कभी कई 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 बार ये हंड्रेड टू हंड्रेड हो जाता था, टू फिफ्टी हो जाता था। तो same two fifty minus one twenty zero down payment हो गई आपकी, और मिनिमम प्लान आप आपको पे करना था फर्स्ट ईयर के लिए और sixty five a month pay करना था सेकेंड ईयर के लिए। तो on an average sixty dollars a month में आपको मिल रहा था आईफोन एट, ठीक है। और आपको अगेन ऊपर से एक्स्ट्रा पॉइंट्स मतलब कि एक्स्ट्रा पैसे भी मिल रहे थे जिससे कि आप ग्रॉसरीज कर सकते थे you know, और सुपर स्टोर से आप सामान खरीद कर सकते थे। सिमिलरली you know कई लोग आ, कुछ लोग होते हैं जिनको हुआवे के फ़ोन्स का शौक़ होता है, कई लोग होते हैं जिनको गूगल पिक्सल, गूगल के जो फ़ोन हैं उन उनका शौक़ होता है। सो, हम लोग सारा कुछ you know इस चीज़ को टाइम लगता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, मतलब कि हम लोग यूज़ टू हो गए हैं इस चीज़ को करने के लिए। तो हम सभी कैरियर्स पे फटाफट कंपेयर कर लेते हैं। जैसे कि कोई स्टूडेंट आता है फ़ोन लेने के लिए, हम fido पे कंपैरिजन दिखा देते हैं, वर्जिन पे दिखा देते हैं और कूडो पे दिखा देते हैं। Now the best part is you know as a student you are you do not know कि you know क्या चल रहा है, आप घूमना चाहते हो, हम उस चीज़ को भी अप्रिशिएट करते हैं। तो the mobile shop under Loblaws एक प्राइस मैच गारंटी देता है। ठीक है, आपने आते ही फ़ोन ले लिया, आपके मनपसंद का फ़ोन ले लिया, ठीक है, तो आप उस चीज़ को uh, हम आपको फोर्टीन डेज़ का टाइम देते हैं, फोर्टीन डेज़ का, कि अगर आपको उससे बेटर कहीं भी कोई डील मिल रही है या फिर you know promotion मिल रहा है, सो uh, हम उस चीज़ को ऑनर करते हैं। मतलब जो भी डिफरेंस होता है या फिर डील में हम तो मतलब फोर्टीन डेज़ के अंदर हम उस चीज़ को ऑनर करते हैं जो प्राइस मैच गारंटी होती है कि you know Walmart हो गया, वॉलमार्ट से या कॉस्टको हो गया, या you know कि कभी इन करियर्स के अपने कियोस्क होते हैं, अपने अपने स्टोर्स होते हैं मॉल्स में, ठीक है। आपको पूरे ओंटेरियो के अंदर मतलब कि कहीं पे भी उससे बेटर डील मिले तो हम उस चीज़ को ऑनर कर देते हैं कि जो भी डिफरेंस होता है हम वो चीज़ वैसे ही प्रोवाइड करवा देते हैं कस्टमर को विद इन फोर्टीन डेज़। इसमें कस्टमर की सेटिस्फैक्शन भी रहती है कि you know he or she has fourteen days to you know आप वो मार्केट भी घूम सकता है और at the at the same time उसके पास फ़ोन भी है, you know वो अकेला नहीं घूम रहा है बिना नेटवर्क के, you know बिना फ़ोन के। हाँ, अब ये क्वेश्चन कि आपको canada आके फ़ोन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए कम्प्लीटली डिपेंड्स अपॉन कई लोग, अलग अलग uh, लोगों का अलग अलग you know thoughts होते हैं। सो, अब कई लोगों की मजबूरी होती है, कई लोगों के फ़ोन्स नहीं चलते हैं canada आके, you know Indian phone support नहीं करते हैं यहाँ के sim कार्ड्स, तो वो लोगों के टाइम पे ऑप्शन होता है, मतलब उस टाइम पे ऑप्शन होता है कि आ, आप अच्छी डील्स लेके एक एक you know premium phone ले सकते हो। Samsung S nine is was a premium is is a premium phone I would say. Similarly iPhone eight is a premium phone. तो बिल्कुल बजट में है, मतलब कुछ महंगा नहीं है, फिफ्टी डॉलर्स अ मंथ या sixty dollars a month you know.
और और at the same time अगर आपको लगता है कि you know, but ये भी होता है you know आप आपका मन बन बन सकता है, तो आप fido की sim यूज़ कर रहे हो या वर्जिन की sim यूज़ कर रहे हो आते ही, या कूडो की sim कार्ड ले लिया और आपका फ़ोन सपोर्ट कर रही है कर रहा है sim कार्ड को, तो आप sim कार्ड चला रहे हो। सिमिलरली आपका you know तीन महीने बाद या दो महीने बाद या चार महीने बाद आपका मन बन सकता है फ़ोन लेने के लिए, तो आपको उसी करियर से आपको ऑफर्स आ सकती हैं, या फिर आप हमारे पास मतलब दोबारा आ सकते हो, तो हम उस चीज़ को एक फ़ोन के साथ अटैच कर देते हैं कि मान लो आपको सैमसंग एस टेन लेना है, एस टेन प्लस लेना है, you know iPhone ten लेना है, टेन एस लेना है, या गूगल का फ़ोन लेना है, you know या हुआवी का फ़ोन लेना है, तो वो चीज़ पॉसिबल। तो डिपेंड्स you know अगर आपकी मजबूरी है, अगर आपको canada आके आपकी sim कार्ड नहीं चल रहे हैं फ़ोन में, तो you can take a new phone, go for it, क्योंकि वो बेस्ट टाइम होता है बैक टू स्कूल या फिर you know जो भी इनटेक होता है उसके अराउंड पंद्रह दिन पहले पंद्रह दिन बाद तक चलती रहती हैं डील्स, ताकि स्टूडेंट्स फ़ोन ले पाएँ। और उसके अलावा अगर आपका फ़ोन सपोर्ट कर रहा है and you think you know you want to save money for the next one year or two years and uh, you can survive without a new phone, then definitely go for only for SIM cards. सही ऑप्शन है।
सो फॉर एग्जांपल अगर मेरा मन आया एस नाइन पे तो मैंने एस नाइन ले लिया, ठीक है।
हम्म
ले, जब लेटेस्ट फ़ोन आता है तो उस पर कोई ऑफर होती है कि एस नाइन ट्रेड इन करके कुछ समथिंग ऐसा कि एस नाइन की पूरी वैल्यू देनी पड़ती है हमें ताकि हमें एस टेन प्लस मिले?
uh, यहाँ पे ये काफ़ी कस्टमर्स का भी सवाल रहता है मेरा, you know जितने भी कस्टमर्स हैं मेरे, तो मैं इनको यही बोलता हूँ, मोस्टली जो स्टूडेंट्स होते हैं कि एटलीस्ट आपने जो फ़ोन ले लिया है, ठीक है, उस टाइम पे उस टाइम पे आप अपने आप से ट्रूथफुल थे कि आपने अपने लिए एक बहुत अच्छा फ़ोन लिया है, ठीक है, तो उस चीज़ को एटलीस्ट एक साल तक रखने की कोशिश करो। You know आपकी डिग्री ख़त्म हो जाने दो, you know एक साल की या डेढ़ साल की, दो साल का कोर्स भी ऑलमोस्ट अराउंड सिक्सटीन मंथ होता है, तो डिग्री ख़त्म हो जाने दो, क्योंकि डिग्री ख़त्म होते ही आपके ऊपर कोई फ़ीस का प्रेशर नहीं है, you know कोई और घर से फ़ीस नहीं मंगवानी है ये या आपको पे नहीं करना है कॉलेज को। उस टाइम पे आप फुल टाइम काम भी कर रहे हो या फिर वर्क परमिट आ गया है, तो उस टाइम आपका जो डिवाइस का जो बैलेंस है, रिमेनिंग बैलेंस, आप पे ऑफ कर दो, डिवाइस आपकी हो जाएगी। बहुत कम बैलेंस रह जाता है उस टाइम तक, एक साल या डेढ़ साल बाद तक आप पे ऑफ करके डिवाइस आपका हो गया। मार्केट में नया फ़ोन आया, let's say iPhone eleven pro आ गया है या इलेवन प्रो मैक्स आ गया है, आपका वो लेने का मन है, and believe me at that point of time you can afford even hundred and fifteen a month और let's say hundred and thirty a month, one thirty dollars a month आप अफोर्ड कर सकते हो, क्योंकि आप वर्क परमिट पे हो या फुल टाइम काम कर रहे हो, आप उतना कमा रहे हो, आपकी कोई फीस नहीं जानी है चार महीने बाद या तीन महीने बाद। सो आप आप मेंटल पॉइंट ऑफ व्यू से आप काफ़ी you know relaxed हो, फ्री हो, आप स्पेंड कर सकते हो गाड़ी के ऊपर, फ़ोन के ऊपर। So yeah so I suggest you know क्योंकि आता है कई कस्टमर्स के मन के, स्टूडेंट के मन के अंदर सवाल you know कि तीन महीने बाद यार चलो अपग्रेड कर लेते हैं। I would rather suggest कि एटलीस्ट एक साल तक रुक जाओ you know या डेढ़ साल तक रुक जाओ, क्योंकि अगर आप उस कॉन्ट्रैक्ट को ब्रेक करो करोगे you know एक महीने के बाद या दो महीने के बाद आप बोलो कि मुझे नया फ़ोन लेना है यार, मुझे मज़ा नहीं आ रहा है, मज़ा नहीं आ रहा है, तो आपको डिवाइस बैलेंस पे ऑफ करना होगा, फ़ोन आपका हो जाएगा, ठीक है। और और उसके बाद जो आप नया फ़ोन, ये चीज़ मैं यूजुअली रिकमेंड नहीं करता हूँ मतलब स्टूडेंट्स को स्पेशली।
तो अगर हम मुझे मैंने वर्जिन का sim बाय किया है, ठीक है, तो मुझे डील अच्छी नहीं लगी, मुझे fido के sim पे बहुत अच्छी डील मिल रही है as compare to Virgin. Fido ने लगाया एक प्रमोशन, मैं पे कर रहा हूँ वर्जिन का sixty dollars per month, but मुझे fido वाले दे रहे हैं फोर्टी फाइव पर मंथ, वही सेम इंक्लूडिंग टैक्स। तो मुझे जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए और फ़ायदा है इसमें कि नहीं?
अगर आपने फ़ोन ले लिया है कॉन्ट्रैक्ट, सो कॉन्ट्रैक्ट मीन्स कि ये सभी करियर्स आपको फ़ोन देते हैं कॉन्ट्रैक्ट में। कॉन्ट्रैक्ट मीन्स दो साल का एक पीरियड होता है जिसमें आप आप अग्री होते हो कि उस दो साल के लिए आप सर्विस यूज़ करोगे कंपनी को। तो ये एक टैब सिस्टम में काम करता है canada में, मतलब कि आपका एक प्लान था स्टार्टिंग में, मैंने आपको बताया था फोर्टी फाइव डॉलर्स का प्लान है, ठीक है, उसमें एक टैब ऐड हो जाएगा टेन डॉलर्स का या फिफ्टीन डॉलर्स का, let's say twenty dollars का, ठीक है। तो जितने जितना टैब आप पे कर रहे हो, let's say ten dollars आप पे कर रहे हो towards your plan, so that makes forty five plus ten fifty five, उतना ही कंपनी भी पे कर रही है आपके लिए। Let's say ten dollars आपका टैब है, टेन डॉलर्स कंपनी भी पे कर रही है। तो वो एक डिप्लीशन डिप्लीशन होता रहता है आपके जो जैसे रिटेल प्राइस है, let's say Samsung Galaxy S nine की one thousand dollars let's say you know, तो डिप्लीशन अगर एवरी मंथ जो डिप्लीशन होगा डिवाइस का, तो एक्चुअली में ये होते हैं सब्सिडाइज कॉन्ट्रैक्ट्स, सब्सिडाइज कमिटमेंट्स, जिसमें कि अगर आप दो साल तक इस फ़ोन को यूज़ करते हो तो आपको इस फ़ोन की या ऑलमोस्ट सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट वैल्यू पे करनी होती है, या समटाइम फिफ्टी। मतलब यही आपको थाउजेंड डॉलर्स का phone over a two over a period of two years ये आपको अराउंड पाँच सौ या छः सौ डॉलर का, या let's say maximum साढ़े छः सौ साढ़े छः सौ डॉलर्स का पड़ेगा। तो उसको हम बोलते हैं सब्सिडाइज कमिटमेंट या सब्सिडाइज कॉन्ट्रैक्ट। अब अगर आप बोलते हो कि मुझे वो you know break करना है कॉन्ट्रैक्ट, तो आपको वो सब्सिडी जो आपको मिल रही थी वर्जिन की तरफ से या fido की तरफ से, जो कमिटमेंट था आपने वो ब्रेक कर दिया, तो तब जो रिमेनिंग जो डिप्लेशन जो रेशो थी डिप्लेशन की वो उस हिसाब से नहीं जाएगी। और आपको क्योंकि खुद हिसाब लगाओ ना, थाउजेंड डॉलर से ट्वेंटी डॉलर्स या थर्टी डॉलर्स एवरी मंथ कम हो रहे हैं, ठीक है, तो ट्वेंटी फोर मंथ्स कम हो हो के होते हैं, मतलब ट्वेंटी फोर मंथ्स के बाद फ़ोन आपका हो जाएगा, नो मैटर कितनी मर्जी वैल्यू बची है फ़ोन की। पर अगर आप उस चीज़ से पहले ही बाहर आ जाओगे एक दो महीने बाद ही, तो दो महीने बाद लेट से इसमें से सिक्स सिक्सटी डॉलर्स लेस हो गए, अगर थर्टी डॉलर्स की डिप्लेशन हो रही है तो दो महीने के बाद सिक्सटी डॉलर्स की डिप्लेशन है, तो ऑलमोस्ट आपको around nine hundred fifty dollars pay करने होंगे। तो कोई फ़ायदा ही नहीं है मतलब जल्दी ब्रेक करने का। तो that is why you know I usually suggest at least एक साल रुक जाओ, अपनी डिग्री ख़त्म होने तक रुक जाओ। इवन you know सभी आपको यही सजेस्ट करेंगे अगर आपको है you know कि फ़ीस वगैरह भरनी है you know या सेविंग्स मैक्सिमम करनी है, तो this is the best option.
Okay
ये चीज़ आती है rogers के अंदर, इवन ये bell के अंदर भी आती है, टेलस के अंदर भी आती है, बट उनका इम्प्लीमेंटेशन प्रोसेस अलग है। सो let's say कोई भी आपको प्रीमियम फ़ोन लेना है, आपने यहाँ पे देखा होगा स्क्रीन पे जो भी जितने भी प्रीमियम फ़ोन्स थे, मतलब इसमें एज फाइनेंसिंग शो हो रही है। पहले क्या होता था, प्रीमियम फ़ोन पे ज़ीरो डाउन नहीं होता था, मतलब ये शीट कुछ ऐसी लगती थी कि मैक्सिमम प्लान पे भी डबल एक्सएल प्लान पे आपको कुछ ना कुछ डाउन पेमेंट देनी होती थी। जैसे आईफोन टेन एस मैक्स हो गया तो आपको minimum six hundred thirty dollars की डाउन पेमेंट करनी ही पड़ती थी in order to get you know this phone, जो कि मिनिमम पेमेंट है। अब अगर कोई कस्टमर कहता है कि यार मुझे बिल्कुल जो भी लेटेस्ट फ़ोन आया iPhone eleven pro, eleven pro max या आईफोन इलेवन, ठीक है, या ten S max for example, तो उनकी डाउन पेमेंट वो बिल्कुल नहीं करना चाहता, ज़ीरो डाउन पेमेंट करना चाहता है। तो उसमें एक फाइनेंसिंग स्कीम इन्होंने लॉन्च की है rogers ने, तो इसमें आपको ज़ीरो डाउन पेमेंट करनी है फ़ोन की। इसमें क्या होता है, price of the device, let's say example के तौर पे इसमें iphone 11 pro नहीं है, बट उस टाइम पे टेन एस मैक्स था हाईएस्ट फ़ोन। इसकी जो रिटेल वैल्यू है मार्केट में अराउंड सेवनटीन हंड्रेड डॉलर्स थी, ठीक है। इस सेवनटीन हंड्रेड डॉलर्स में ये प्राइस ऑफ the device हो गई, इसमें thirteen percent tax seventeen hundred का ऐड हो जाएगा, ठीक है। वो कुछ अमाउंट होगा, ठीक है, जो भी टोटल अमाउंट होगा उसको वो डिवाइड कर देंगे ट्वेंटी फोर के साथ, ठीक है। तो इसमें ऐड होगा जो इनका मंथली प्लान था rogers या bell या टेलस का, इनका प्लान स्टार्ट होता है सेवेंटी फाइव से। इस प्लान में अलग से टैक्स लगेगा, seventy five dollars plus thirteen percent tax, तो ये समवेयर अराउंड एट्टी थ्री या एट्टी फोर डॉलर्स आता है। तो eighty three eighty four dollars plus ये जो वैल्यू बनती थी, मैंने लास्ट कैलकुलेशन की थी, अराउंड सिक्सटी से सिक्सटी फाइव के बीच में आता था। तो eighty plus sixty makes it somewhere around hundred and forty या hundred and forty five a month. तो ये एक ऑप्शन है अगर आपको बिल्कुल ज़ीरो कुछ पे ही नहीं करना है कि किसी भी लेटेस्ट प्रीमियम फ़ोन पे जो कि अभी भी लॉन्च हुआ है मार्केट में या जिसकी वैल्यू अभी भी बहुत ज़्यादा है, तो आपको अराउंड हंड्रेड एंड फोर्टी या hundred and forty five a month में वो डिवाइस मिल सकती है, rogers पे भी, bell पे भी और you know tells पे भी। rogers का ये है कि rogers ये टैक्स जो होता है डिवाइस का, इसको डिवाइस के प्राइस में ऐड करके ट्वेंटी फोर से डिवाइड करता है। bell जो होता है, ये जो थर्टीन परसेंट टैक्स है ये पहले बिल में ही ले लेता है, मतलब ये जो प्राइस ऑफ डिवाइस होता है वो डिवाइड करता है वो ट्वेंटी फोर से पहले। सिमिलरली टेलस भी यही करता है, जो जो ये जो थर्टीन परसेंट टैक्स होता है फ़ोन का, ये वो या वो you know advance में एज अ डाउन पेमेंट ले लेते हैं या फिर you know first bill में ले लेते हैं। बट rogers ऐसा करता है कि थर्टीन परसेंट को ऐड करके टोटल को डिवाइड करते हैं ट्वेंटी फोर के साथ। ये चीज़ है। और और भी स्कीम्स आती हैं rogers और bell और टेलस में कि फिफ्टीन डॉलर डिस्काउंट मिलता है पर लाइन में। अभी रिसेंटली ये स्कीम चल रही है जिसमें कि मान लो कि आपने एक लाइन ऐड करवाई है अपने ही अकाउंट में। मान लो आपकी वाइफ आ रही है आपके साथ, या ठीक है, या आपका भाई या बहन, तो उसको आपके ही अकाउंट में एक और लाइन ऐड करवा रहे हैं। जैसे मान लीजिए आपका एक सौ पंद्रह डॉलर का प्लान है, ठीक है, और आपके भाई या बहन या आपकी वाइफ का भी एक सौ पंद्रह डॉलर का प्लान है, ठीक है। अब एक ही ये लाइन ऐड हुई है आपके अकाउंट में, तो इनको भी पंद्रह डॉलर का डिस्काउंट मिलेगा और आपको भी पंद्रह डॉलर का डिस्काउंट मिलेगा। तो that means आपका एक सौ पंद्रह से सौ पे आ गया, इनका भी एक सौ पंद्रह पे सौ पे आ गया। तो डिपेंड करता है इनका प्लान अगर पचासी का भी है, जो भी प्लान है वो माइनस फिफ्टीन हो जाएगा, ठीक है। तो ये पंद्रह पंद्रह डॉलर दोनों को डिस्काउंट मिलेगा मंथली मंथली बिल्स पे। तो ये एक स्कीम चल रही है, ठीक है। उसके अलावा एंड में मैं एक चीज़ कवर करना चाहूँगा, मतलब ये मेरा एक पर्सनल सजेशन रहता है, kind of you know friendly advice रहती है अपने सारे कस्टमर्स को, नो मैटर वो स्टूडेंट्स हैं या वो नो लोकलाइट्स हैं, फॉरेनर्स हैं, जो भी हैं। तो ये चीज़ मैं एंड ऑफ the cell मैं उनको बताता हूँ, you know as a goodwill thing, कि अपने बिल्स को हमेशा चेक करिए जब भी वो बिल आते हैं, क्योंकि काफ़ी केसेस में लोगों लोगों के बिल्स एक्स्ट्रा आ जाते हैं, वो लोग परवाह नहीं मारते या चेक नहीं करते, you know उनको ऐसा लगता है कि उनकी गलती थी और वो ज़्यादा पे कर जाते हैं। तो थॉरली चेक करिए, हो सके तो कस्टमर सर्विस से अगर आपको you know लड़ना भी पड़े इस चीज़ के लिए कि यार ऐसे कैसे बन गया मेरा इतना बिल, आप मुझे क्लैरिफाई करो। तो जब अगर आप श्योर हो कि आपका बिल ज़्यादा नहीं बना है, तो आप एक बार ऐसा भी हुआ है कि दो लोगों के साथ ऐसा हो गया इनफैक्ट कि उनका बिल एक्सपेक्टेड से थाउजेंड डॉलर्स ऊपर चला गया एंड एक का एक का बिल सेवनटीन हंड्रेड डॉलर्स ऊपर चला गया, and seventeen hundred dollars is like you know almost equal to one lakh in Indian rupees. आप इमेजिन करिए एक लाख बिल ऊपर चला गया है एक मंथ का। तो you have to you know check your bills thoroughly, and if you think you know you don't deserve that kind of bill और आपको अनवांटेडली चार्ज किया गया है, तो do check with the customer service you know once a month, you do call them. Secondly is एक डेटा वार्निंग की सेटिंग होती है फ़ोन में, आईफोन में भी होती है, सैमसंग के फ़ोन में, एंड्रॉयड में भी होती है। एक डेटा वार्निंग की सेटिंग लगा लीजिए कि आपका डेटा है मान लो चार जी बी और ख़त्म हो जाएगा तो तीन जी बी की वार्निंग लगा लो। और इसी सिमिलरली डेटा ब्लॉकिंग का भी ऑप्शन आता है, नो मैटर आपको fido और कूडो डेटा ओवरेज का पीछे से होता है कि वो बंद कर देते हैं, बट स्टिल अपने फ़ोन में फॉर सेफ्टी पर्पसेस कि आपका बिल गलती से भी ज़्यादा ना आ जाए, डेटा ब्लॉकिंग लगा दो, फोर जी बी की लिमिट लगा दो कि फोर जी बी के बाद मेरा फ़ोन डेटा और ले ही ना पाए। इसमें एक साइकिल का सेटिंग होता है, उस साइकिल सेट कर लो जो आपका साइकिल है, मंथली बिल साइकिल, उस साइकिल के हिसाब से डेटा वार्निंग की सेटिंग कर लो, डेटा ब्लॉकिंग की सेटिंग कर लो। सेकेंड एडवाइस मैं ये देता हूँ। तीसरा है कि हाँ, कभी कभार क्या होता है, आप canada में रह रहे हो और आपको जैसे canada का भी प्लस वन है, ठीक है, कॉलिंग कोड, वैसे यू एस का भी Canada calling code plus one है। आपको यू एस से कॉल्स आती हैं, ठीक है, हम स्टूडेंट्स होते हैं तो हमने काफ़ी जगह पे रिज्यूमेस बांट रखे होते हैं, तो हमको एक्सपेक्टेशन होती हैं कि हमको कॉल आएगी you know interview के लिए या फिर जॉब के लिए। तो कभी कभार क्या होता है, मेरे साथ हुआ है काफ़ी बार और काफ़ी कस्टमर्स के साथ होता है, स्टूडेंट्स के साथ होता है कि यू एस से कॉल आती है और वो स्पैम कॉल्स होती हैं, फेक कॉल्स होती हैं, या फिर ऐसे ही मतलब you know marketing calls होती हैं, और आप वो उठा नहीं पाते हो वो कॉल, ठीक है। और आपको जब भी वो मिस कॉल दिखती है अपने फ़ोन में, जब भी टाइम मिलता है आप बैक कॉल करते हो उस नंबर पे, आपको लगता है प्लस वन लगा है, वो canada से कॉल आई है, बट you know काफ़ी टाइम वो यू एस से कॉल आती है। तो I always suggest customers to check the first three digits, you know जैसे कि किचनर, वाटरलू और Cambridge. You know Kitchener Waterloo का आ, हम हम लोगों का स्टार्टिंग से होता है first three digits five one nine या डबल टू सिक्स, ये हमारे कॉलिंग कोड्स हैं। तो हमेशा गूगल करो फाइव वन नाइन या टू टू सिक्स को गूगल पे, गूगल करो मतलब कि, और आपको पता लग जाएगा वो किचनर का ही नंबर है, you know you know ये वाटरलू का नंबर है। तो अगर वो टोरंटो का नंबर है तो फोर थ्री सेवन या सिक्स फोर सेवन आप गूगल कर लो। अगर आप वो श्योर हो उस पहले three digits of the number कि वो canada का ही नंबर है, तभी कॉल बैक करो। नहीं तो अगर आप ऐसे किसी रैंडम नंबर पे कॉल बैक कर दोगे, अगर वो यू एस का नंबर हुआ तो आपको यू एस के हिसाब से चार्जेस लग जाएंगे फॉर एन इंटरनेशनल कॉल, ठीक है। तो ये एक ये चीज़ मैं सजेस्ट करूँगा। उसके अलावा फ़ोन की एप्लीकेशन भी आती हैं, जैसे fido की, सॉरी करियर्स की एप्लीकेशन आती हैं, fido की, वर्जिन मोबाइल की, कूडो मोबाइल की। वो एप्लीकेशन अपने फ़ोन पे डाउनलोड कर लीजिए। उस एप्लीकेशन से भी आप एक you know trace कर सकते हैं, ट्रैक रख सकते हैं कि आपका यूजेज क्या रहा है इन टर्म्स ऑफ डेटा, आप क्रॉस तो नहीं कर रहे हो कोई लिमिट, या जो थाउजेंड मिनट्स मिलते हैं आपको इंडिया कॉलिंग के, तो वो भी आप you know track रख सकते हो कि थाउजेंड मिनट से ऊपर मत चले जाना गलती से भी, you know तो उससे एक्स्ट्रा चार्जेस लगते हैं जो कि बिल पे रिफ्लेक्ट होता है। ये कुछ एडवाइसेज है जो मैं देना चाहूँगा।
सो गाइस, मुझे पता है वीडियो बहुत लंबी हो गई है, थर्टी फाइव मिनट से ज़्यादा की वीडियो हो गई है, पर मैं चाहता था आपको डिटेल्ड वीडियो मिले, that's why मैंने लक्ष्य को कहा था पूरा प्लानिंग करके आना। तो अगर आपको कोई डील्स चाहिए होगी लक्ष्य को डी एम कर देना और मेरा रेफरेंस दे देना कि प्रियांशु गुप्ता ने भेजा है आपको, ठीक है। तो फिर आपको अच्छी अच्छी डील्स मिल जाएंगी। और इसका लिंक मैं डाल देता हूँ, जो इसकी प्रोफाइल है इंस्टाग्राम की, वो डिस्क्रिप्शन में आप लिंक पे क्लिक कर लेना और इसको डी एम कर देना और मेरा रेफरेंस देना मत भूलना, तभी आपको अच्छी डील्स मिलेंगी और ये आपको पूरी डिटेल दे देगा, ठीक है। इसको मैसेज कर देना, ठीक है। अच्छी लगी वीडियो तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना चैनल को और शेयर करना मत भूलना। Thank you so much guys, अपना ख्याल रखना, बाय बाय, टेक केयर।